मित्रों नमस्कार, गुड मॉर्निंग, अभिवादन और आभार आभार आप सभी का। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले एक साल से, एक डेढ़ साल से जब से तालिबान ने कब्ज़ा किया है अफ़गानिस्तान के ऊपर, वो दोबारा से पावर में आए हैं, पाकिस्तान में ttp के हमले बहुत तेज़ी से बढ़े हैं। सो मच सो कि पिछले एक साल में लगभग 700 से ज़्यादा लोगों के मारे जाने की बात की जा रही है और ये 700 लोग मेजॉरिटी इनमें से सिक्योरिटी पर्सनल की है, यानी कि जो <clears throat> पाकिस्तान की जो पैरामिलिट्री या मिलिट्री फोर्सेस हैं उनके ऊपर हमले किए गए हैं। और ये छांट छांट कर ttp हमले बेसिकली केपी और बलूचिस्तान के इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस पर करती है। इसके पीछे बेसिकली उनका उद्देश्य यही होता है कि एक तो उनकी जो आम पब्लिक में उस तरह का गुस्सा उनके ख़िलाफ़ नहीं आता है, हालांकि केपी में बहुत सारे इलाकों में लगातार पीस मार्चेस निकाले जाते रहे हैं जो शांति के लिए चाहने वाले लोग हैं, मगर उसके बावजूद वहाँ पर ये लोग सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले जारी रखे हुए थे, हैं, जारी हुए हैं, बल्कि जारी किए हुए हैं। और पाकिस्तानी सरकार के पास दरअसल उनका कोई इलाज था नहीं। इस सारे मामले को लेकर इन्होंने बार बार अफ़गानिस्तान सरकार से कंप्लेंट की, बार बार धमकियां दी, ये भी धमकी दी कि हम you know unilateral strike कर सकते हैं, एयरफोर्स भेज सकते हैं या सर्जिकल स्ट्राइक कर सकते हैं, व्हाटएवर। तो मगर वो अफ़गानिस्तान ने उनकी उनकी किसी बात पर तवज्जो नहीं दी। बेसिकली उन्होंने हमेशा ये कहा कि ये ttp का मसला आपका इंटरनल मामला है, ttp अफ़गानिस्तान में नहीं है और ttp पाकिस्तान में रहती है, तो ttp का मसला पाकिस्तान जाने और ttp जाने। ये भी इस बीच में हुआ था पिछले साल में कि जब अफ़गानिस्तान ने अपने गुड ऑफिसर्स को इस बात के लिए यूज़ किया और उन्होंने ये वादा किया अफ़गान पाकिस्तान से कि आप आएँ, हम फैसिलिटेट कर देते हैं। और ये इमरान खान की सरकार की बात है, जब faiz hameed जो हैं वो क्वेटा में कोर कमांडर हुआ करते थे, तो उस समय मुलाकात करवाई गई थी <clears throat> और तय पाया गया था कि भाई अगर ttp के लोगों को पाकिस्तान अपने अंदर नहीं बस बसा पा रहा है या नहीं मैनेज कर पा रहा है तो उसको afghan Taliban जो है वो बसा देंगे, लेकिन उसके लिए उनको कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। तो वो जाहिर है कि बात बनी नहीं, पैसे वैसे की पाकिस्तान से है ही नहीं, भूखे नंगे लोग बेचारे, तो उस समय उनका पैसा वैसा है नहीं, तो वो क्या देते, you know नंगा नहाएगा क्या खाएगा और निचोड़ेगा क्या, तो क्या निचोड़ेगा क्या पहनेगा। तो उन्होंने चीज़ जनाब अब हुआ क्या है इस सारे मामले में नेगोशिएशंस के लिए आपको मालूम होगा कि पिछले कुछ दिन पहले ही, अभी दो तीन दिन पहले गए हुए थे maulana fazlrehman maulanafazlurrehman गए हुए थे काबुल इस बात के लिए कि वो ttp का मुद्दा afghan Taliban से उठाएंगे और उसका कोई हल ढूंढ कर लाएंगे ताकि जो गलतफहमियां हैं पाकिस्तान सरकार और अफ़गानिस्तान तालिबान के बीच में, afghan Taliban के बीच में, उनको ख़त्म किया जा सके। मैं आपको ये बता दूं कि दरअसल जो maulana fazlrehman की जो हैसियत है वो अच्छी खासी इस तरह से है कि जो मदरसे वो रन करते हैं तो जो करंट लीडरशिप है उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उन्हीं मदरसों से पढ़कर निकले हैं और बड़े हुए हैं, जो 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 maulana fazlrehman चलाते रहे हैं। तो उस लिहाज से उनकी एक अंडरस्टैंडिंग है एक दूसरे की। और ये भी सच्चाई है कि maulana fazlrehman की अफ़गानिस्तान को लेकर जो सोच रही है, ठीक वही सोच खुद तालिबान की भी रही है। तो तालिबान की सोच से maulana fazlrehman की सोच मैच करती है। तो इसलिए और और maulana fazlrehman उनकी सपोर्ट भी करते रहे हैं। जब तालिबान जो हैं वो उस अमेरिकन फोर्सेस के ख़िलाफ़ लड़ाई कर रहे थे जो वो अफ़गानिस्तान में थे, यानी अमेरिकी जब अफ़गानिस्तान में थे और तालिबान कब्जे के लिए संघर्ष कर रहे थे अमेरिकियों के ख़िलाफ़, तो maulana fazlrehman और उनकी पार्टी, उनके लोग वो सपोर्ट में थे तालिबान की आइडियोलॉजिकली एंड अदरवाइज। <clears throat> खैर, तो बात यह आई कि अब तालिबान, इन्होंने ऑफ़र किया, जो जब से इन्होंने टेक ओवर किया था तालिबान ने, तब से maulana fazlrehman खुद जाकर उनको मुबारकबाद देना चाहते थे। मगर हालात ये बने कि काबुल में चूँकि और अफ़गानिस्तान में बेसिकली हालात ख़राब थे, तालिबान खुद अपने इंटरनली चीज़ें कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, तो वो उनको मौलाना के चाहने के बावजूद इनविटेशन एक्सटेंड नहीं किया गया। आप इस बात पर गौर कीजिएगा, मैं आपसे कह रहा हूँ कि मौलाना चाहते थे कि एक्सटेंड किया जाए फॉर्मली ताकि वो वहाँ जा पाएँ। तो डिज़ायर किसकी हुई? मौलाना साहब की। खैर, तो ये मैं आपको आगे बात सामने आपके आ जाएगी कि मैं बात क्यों कह रहा हूँ। मौलाना साहब की डिज़ायर थी, उन्होंने जिस डिज़ायर के ऊपर इन्विटेशन एक्सटेंड किया तालिबान ने। खैर, तो इसको लेकर मौलाना साहब वहाँ गए थे कि भाई वो इन सारी बातों को लेकर, ttp के मसले को लेकर और अफगान और पाकिस्तान सरकार के बीच जो गलतफहमियाँ हैं उन सबको दूर किया जाए। जैसे ही मौलाना साहब ने अफगान, उनका बड़ा स्वागत किया गया, उनका बड़ा welcome खैर मकदम किया गया, बड़ी बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया मौलाना साहब को, बड़ी इज्जत से वहाँ पर उनको welcome किया गया और तमाम प्रोटोकॉल दिए गए। मगर जब उन्होंने अपने टॉप लेवल पर जाकर वहाँ पर बात की, इनकी ttp की का मुद्दा उठाया, तो मौलाना साहब को फिर वही जवाब दिया गया और afghan Taliban ने की टॉप लीडरशिप ने मौलाना साहब को बड़ा साफ साफ ये बता दिया है कि मौलाना साहब, ttp का मसला पाकिस्तान का इंटरनल मामला है, ttp अफ़गानिस्तान में नहीं होती, ttp पाकिस्तान में होती है। तो उनके उनके उनसे आने वाली किसी भी मुश्किल को पाकिस्तान को इंटरनली ही हल करना होगा, उसमें अफ़गानिस्तान का ना कोई रोल है और ना हम कोई रोल निभा सकते हैं। ये बात बिल्कुल साफ मौलाना साहब को बता दी गई है। अ, फिर ये बात आई कि मौलाना साहब को बुलाया गया है, तो जो बाद में जो स्पोक्स पर्सन हैं ज़फ़रुल्लाह साहब जो हैं, zafarullah mujahid जो afghan Taliban के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में बड़ा साफ कहा कि मौलाना साहब चाहते थे आना, इसलिए उनको इन्विटेशन दिया गया।
इससे अंडरलाइन क्या होता है? इससे अंडरलाइन ये होता है कि दरअसल afghan Taliban कोई कॉन्टैक्ट पाकिस्तान से नहीं रखना चाहते, वो कोई बात करना नहीं चाहते, कोई किसी को इनवाइट नहीं करना चाहते, किसी को बुलाना नहीं चाहते। आपने ख्वाहिश की कि हम मिलना चाहते हैं, आना चाहते हैं, मुबारकबाद देना चाहते हैं, उन्होंने कहा चलो भैया आ जाओ। You know जब उनको हालात ठीक लगे हाँ भाई अब हमारे यहाँ सारी चीज़ें कंट्रोल में हैं और हम मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं, अगर कोई बात है तो मुबारकबाद देने के लिए आप आना चाहते हैं, आ जाइए, मुबारकबाद दे दीजिए। मगर मुबारकबाद देने के बाद की जो बातें हैं, जाहिर है उन पर afghan Taliban का अपना पॉइंट ऑफ व्यू था और उस पॉइंट ऑफ व्यू से वो आज से नहीं पहले दिन से टिके हुए हैं और आज भी उसी पर टिके हैं, ये बात उन्होंने बिल्कुल साफ कर दी है। इसके बाद आप ये देखिए कि पाकिस्तान में जो कमेंटेटर्स हैं वो ये मान रहे हैं कि जो afghan Taliban है वो झूठ बोल रहे हैं। उनका ये कहना है, जो पाकिस्तानी एस्टिमेट्स हैं उसके मुताबिक ttp के जो कुल लोग हैं वो छः से आठ हज़ार हैं और उन छः से आठ हज़ार के बीच में अगर उनकी फैमिलीज़ को भी लगा लिया जाए, इंक्लूड कर लिया जाए, तो रफली बीस से पच्चीस हज़ार का वो नंबर बनता है। माना जाता है पाकिस्तान के मुताबिक कि ये तमाम लोग बॉर्डर एरियाज़ जो वो पाकिस्तान के हैं अफ़गानिस्तान में, वहाँ रहते हैं। गांव के गांव बताते हैं कि वो ttp कंट्रोल करती है, ttp वहाँ रहती है। और पहले जो काम वो छिप कर किया करते थे, अब वो बाकायदा गाड़ियों में अपने झंडे लगाकर और करते हैं और सरेआम घूमते हैं, उनको कोई वहाँ रोकने वाला नहीं है। ये पाकिस्तान का मामला है। दूसरी तरफ वो पाकिस्तानी इस बात को, अपनी बात को साबित करने के लिए एक और एग्जांपल देते हैं और वो ये कि जब कोर कमांडर क्वेटा फैज़ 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 हम, ये faiz hameed थे, उस समय पर वो नेगोशिएशंस के लिए khost गए थे, अफ़गानिस्तान का जो प्रोविंस है khost, वहाँ गए थे और वहाँ पर वो जो जो क्या कहते हैं नूर अली मसूद हैं जो ttp के लीडर हैं, उनसे उन्होंने मुलाकात की थी और नेगोशिएशंस की थी इस सारे मसले को लेकर। आपको याद होगा कि जो faiz hameed ने जो एग्रीमेंट किया था बाद में, उसके उसके चलते ही ttp के तमाम लोगों को हज़ारों की संख्या में वो सब के सब केपी में एंटर हुए थे विद आर्म्स, हथियार लेकर। इनफैक्ट अगर आपको बहुत पहले की बात मैं बताऊं, आपको करीब कब की बात है, लास्ट ईयर करीब मई की बात अगर मैं याद दिलाऊं आपको, मुझे देखना पड़ेगा एक व्लॉग में उसका लिंक निकालने की कोशिश करूंगा कि आपको दूं। हमारी दोस्त गुल बुखारी हैं लंदन से, जिन्होंने उस वक्त हमारे शो में आकर जो है ये बात कही थी, उस पर शोर मचाया था कि ये तमाम मकरंद के इलाके में इनको लाकर बसाया जा रहा है और ये पाकिस्तान के लिए ख़तरा बनेंगे एक दिन। इनफैक्ट उस स्टेटमेंट के बाद में जब फैज़ हमारी गुल बुखारी ने ये सारा शोर मचाया था, उसके बाद में अगले रोज़ मुझे याद है दो दिन बाद एक्चुअली करीब करीब जब ये शोर मचा तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में सवाल उठा और उस वक्त की सरकार ने ये बात कही कि नहीं, जो भी फैसला किया जाएगा, और याद रहे इमरान गवर्नमेंट थी, कि जो भी फैसला किया जाएगा वो पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस में लेकर किया जाएगा और हाँ ये बात सही है कि वहाँ बात ज़रूर चल रही है। उस वक्त पहली बार ये बात जो है पाकिस्तानी पार्लियामेंट में फॉर्मली बताई गई थी कि यस हमारी वहाँ ttp से बातचीत चल रही है अफ़गानिस्तान में। तो इस तरह की बातें उस वक्त वहाँ हुई थी। इस बात को और इस इंसिडेंट को पाकिस्तान इस बात के लिए साबित करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं कि कि भाई जो ttp के लोग हैं वो दरअसल अफ़गानिस्तान में मौजूद थे। तो अफ़गानिस्तान में मौजूद थे, लेकिन उनका अब ये कहना है कि वो सब लोग पाकिस्तान में हैं और पाकिस्तान जा चुके हैं। मतलब ये कि जब वो एग्रीमेंट हो गया ttp का faiz hameed के ज़रिए। इनफैक्ट अभी कुछ वक्त पहले, कुछ हफ्ते पहले, I think करीब दो हफ्ते पहले की बात है, पाकिस्तान से हमारे दोस्त अयाज़ सैयद ने खबर दी थी अपने शो टॉक शॉक में कि कुछ सीक्रेट मुलाकातें चल रही थी ttp के साथ पाकिस्तान सरकार की, अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट के यानी तालिबान के साथ में कतर में। मतलब बेसिकली उन्होंने कहा था कि एक मुस्लिम ममालिक में चल रही हैं, लेकिन बाद में ये बात साफ साफ हो गई थी जो जो उनके सोर्सेज ने बताया था कि दरअसल वो मुलाकात कतर में हो रही थी। और वहाँ पर ttp ने इस बात का जिक्र किया था, ये डिमांड की थी पाकिस्तान सरकार से कि इस मुलाकात में आप faiz hameed को लेकर आइए। याद रहे, faiz hameed कोर कमांडर क्वेटा की पोस्ट से रिटायर होने के बाद में वॉलंटरी रिटायरमेंट ले चुके हैं, इस समय वो रिटायर्ड हैं। तो अपेरेंटली उनको पाकिस्तान गवर्नमेंट या पाकिस्तान फ़ौज उनको लेकर नहीं आ सकती थी। माना यह भी जाता है कि वो तमाम नेगोशिएशंस जो कतर में हो रही थी ttp के साथ में, वो पाकिस्तान फ़ौज सीरियस नहीं थी और वो बेसिकली असेस कर रहे थे ttp की को और थाह ले रहे थे कि दरअसल you know क्या है, पानी कितना गहरा है और और क्या कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं, या कि सामने वाला दुश्मन कितना मजबूत है या क्या है, उनका रिजॉल्व कितना मजबूत है। इस ये सारे मुद्दे उसमें चल रहे थे, लेकिन अपेरेंटली वो बातचीत भी फेल हुई है। और अब ये जो दौरा हुआ है maulana fazlurrahman साहब का, ये भी फेल हुआ है। मतलब ये बात जाहिर है कि वो फेल हो गया है, उसमें अफ़गानिस्तान ने किसी भी तरह का कोई लीवे देने से इनकार कर दिया है। याद रहे कि maulana fazlurrahman जो है, ये इनका अपना जो कदकाठ है you know वो तो है ही, लेकिन ये भी एक सच्चाई है कि उनके ऊपर इस बीच में दो हमले हो चुके हैं बड़े, जिनमें वो बच गए हैं। और ये कहा जा रहा है पाकिस्तान में कि वो सारे दोनों हमले जो हैं वो ttp ने ही किए थे। आ, क्या रीज़न हो सकता है उसका? उसका रीज़न ही बताया जाता है, ttp का ये कहना है कि भाई ये सिर्फ कोई रिलीजियस फिगर नहीं है मौलाना साहब, जो कि सही भी है, वो एक पॉलिटिकल फिगर भी हैं, और वो जो पॉलिटिकल फिगर हैं तो वहाँ पर वो जो पॉलिसी मतलब लगाते हैं, वो जो पॉलिटिकल पॉलिसी जो उनकी है, जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी उनकी है, वो उनकी रिलीजियस आइडियोलॉजी मैच नहीं करती है, नतीजन वो उन पर हमला करते हैं। ये उनका आर्गूमेंट है, you know तो that's that's how they argue about it. एक और बात इस आ, पाकिस्तान अपनी बात को अंडरलाइन करने के लिए कहता है कि ttp पाकिस्तान में है, वो ये कि अभी आ, जब फ़लस्तीन वाले मसले को लेकर ईरान में कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो वहाँ पर जो अफ़गानिस्तान के जो मिनिस्टर, इंटीरियर मिनिस्टर हैं, होम मिनिस्टर जो है वहाँ के क्या नाम उनका, अमीर मुत्तकी, अमीर मुत्तकी जो है, अमीर मुत्तकी वहाँ मिले थे पाकिस्तान के सेनेटर mushahid Husain से, और mushahid Husain को उन्होंने बताया जाता है, mushahid Husain ऐसा कहते हैं, बकौल mushahid Husain, वो सही है गलत है इसकी गारंटी कोई नहीं रखता। mushahid Husain का ये कहना है कि पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर अमीर मुत्तकी ने उनको ये बताया कि सितंबर में पाकिस्तान में जो हमला हुआ था ttp का चक, chitral में, उसमें ttp के लोग शामिल थे और वो अफगानिस्तान से आए थे। ये mushahid Husain कह रहे हैं कि ऐसा उन्होंने कहा है। और इस बात को पाकिस्तान एक आर्गूमेंट की तरह से लेता है कि अगर वो ये कह रहे हैं कि वो chitral में जो हमला था वो अफगानिस्तान से आए हैं, तो इसके माने ये हैं कि ttp अफगानिस्तान में मौजूद है और वो वहीं से ऑपरेट कर रही है। एक और बात जो जो आप पाएंगे वो ये कि इस बीच में अफगानिस्तान इस्लामाबाद में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी पाकिस्तान के उन तमाम एम्बेसडर्स की जो दुनिया भर में तैनात हैं, और उस उस कॉन्फ्रेंस में जब ये मुद्दा उठाया गया कि भाई अफगानिस्तान का क्या सोल्यूशन होना चाहिए और अफगान ttp वाली प्रॉब्लम का अफगानिस्तान के साथ में, तो वहाँ पर जो इनके एम्बेसडर्स हैं दुनिया भर से जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान गवर्नमेंट को ये कहा कि इररिस्पेक्टिव ऑफ कि तालिबान हमारी बात नहीं सुन रहे हैं और चीज़ें ख़राब हो रही हैं और वो हमारी बात नहीं सुन रहे हैं, ttp का मुद्दा बड़ा मुद्दा है, उससे जानी नुकसान भी हो रहा है लोगों को, जानी माली हर तरह का, और फ़ौज का नुकसान हो रहा है। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने ये कहा, उनकी सलाह थी उन एम्बेसडर्स की जो इनके सफ़ीर हैं दुनिया भर में, कि भाई हमको कोई डिप्लोमेटिक रास्ता ही निकालना चाहिए और जो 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 ttp का मसला है उसको बातचीत के ज़रिए afghan Taliban से हल करना चाहिए। अब सवाल ये है कि क्या अफगानिस्तान एक्सेप्ट करता है इस बात को कि ttp वहाँ है? नहीं। तो जब ttp वहाँ है नहीं उनके मुताबिक, तो उस पर नेगोशिएशंस क्या हों? तो एक फंडामेंटल डिफरेंस आ जाता है वहाँ पर। दूसरी बात यह कि अगर ये मान लिया जाए कि ये डिफरेंस कंटिन्यू करता है तो पाकिस्तान के पास सोल्यूशन क्या है? एक बात तय है, और ये बात मैं आपको आज से नहीं, महीनों से, लगभग साल भर से कह रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर ये कैपेसिटी है नहीं जो मौजूदा जियोपॉलिटिक्स है और जो मौजूदा हालात हैं। मतलब भाई आपने ही बड़ा किया था ना, इन इन पौधों को लगाकर आपने ही बड़ा किया था ना, जो आज कांटेदार पेड़ बन गए हैं बाकायदा, और जो आपके अंदर भी हैं आपके बाहर भी हैं। तो वहाँ आप ये पाएंगे कि एक कड़वाहट मौजूद है अफगानों और पाकिस्तान के बीच में, और ये भी कि जो कुछ पाकिस्तान चाहता है उनसे उम्मीद कर रहा कि डूरंड लाइन को आप इंटरनेशनल बॉर्डर मान लें, वो कभी मानते ही नहीं। उन्होंने तब भी नहीं माना जब you know जो पहली तालिबान की रिजीम थी तब वो वहाँ थी, और जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में बड़े अच्छे संबंध थे और ये बेसिकली अमेरिकन अमेरिकन के खिलाफ लड़ रहे थे दोनों मिलकर, तो आप ये देखिए तब भी उन्होंने कभी भी डूरंड लाइन को एक्सेप्ट नहीं किया है। केपी के उन इलाकों में जो प्रीवियसली फाटा था उस इलाके पर वो अभी भी अपना राइट मानते हैं, अपना हक मानते हैं। तो और और ttp की जो अभी भी एक डिमांड है वो ये कि फाटा का जो इलाका है, प्रीवियसली जिसको फाटा कहा जाता था, जिसको केपी में मर्ज कर दिया गया है, वो अभी भी यही कहते हैं कि उस इलाके को आप वापस उसका पुराना फाटा वाला स्टेटस दीजिए और और, और वो अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं उसको। याद रहे इसके पीछे पॉलिसी बड़ी क्लियर है कि अगर वो मान लीजिए उस इलाके को पाकिस्तान कहीं ससीड करता है, देता है उनको, तो आप ये मानिए कि अगर वो वहाँ बस जाते हैं तो then you know it's it's a different ball game all together, मतलब गाड़ी वहाँ रुकने वाली भी नहीं है। तो चीज़ें बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है और पाकिस्तान के पास जो ऑप्शंस हैं वो ऑलमोस्ट निल हैं, क्योंकि अगर वो आ, कोई हमले की बात भी सोचें तो वो बनती बात नहीं है, क्योंकि लॉन्ग रन में फिर वही बात आती है, ये वो कौम है अफ़गानिस्तान की, वो तालिबान हैं जो 20 साल तक अमरीकियों से लड़ते रहे, डिस्पाइट the fact कि उनके पास सारी तरह का आर्मामेंट था और सब कुछ था। ये मगर मैं आपको एक बात और बताऊं, पाकिस्तान में कुछ जर्नलिस्ट हैं, कामरान यूसुफ उनमें से एक हैं, जो इस बात को हमेशा अंडरलाइन करते रहे हैं पिछले महीनों में कि जनाब पाकिस्तान जो है वो यूनिलैटरल स्ट्राइक कर सकता है अफगानिस्तान के ऊपर, हमारी फोर्सेज जा सकती हैं, एयरफोर्स जा सकती है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। धीरे धीरे सब पर यह सच्चाई अब जाहिर हो रही है जो मैं महीनों से आपसे कह रहा हूँ, और जाहिर ये हो रहा है कि जनाब आपकी हैसियत नहीं है कि आप उन पर हमला कर दें अफगानों पर। आपको मालूम है कि उसके बाद आपके अंदर क्या कुछ होगा। याद रहे अफ़गानिस्तान में कोई या जो वो अफ़गानी जो पाकिस्तान में बचे हैं या वो पाँच लाख के करीब जो निकाले जा चुके हैं, ये जो निकाले जाने की जो पॉलिसी है इसने भी बहुत बड़ा ब्लो बैक किया है और अफगान्स के मन में बहुत बड़ा दर्द है इस बात का कि उनको जिस तरह से यहाँ से निकाला गया है। तो हालात एक्चुअली उस बॉर्डर पर अब दिन पर दिन ख़राब हो रहे हैं और पाकिस्तान के जो ऑप्शंस थे वो मोर और लेस ख़त्म हो चुके हैं इस वक्त। डिप्लोमेटिक चीज़ें फेल हुई हैं, अफ़गान उनको माने नहीं हैं और ये जो person to person religious leaders के ज़रिए जो समझौता कराने की कोशिश की गई है वो भी फेल हुई है। मैं आपको बताऊं, इनके अलावा maulana fazlrehman के अलावा जो एक और साहब थे, मैं आपको क्या बताऊं, उनका भला सा नाम था, खैर वो भी बहुत बड़े इनके रिलीजियस लीडर रहे हैं, तो वो वो भी जा चुके हैं यहाँ पर, इनके यहाँ पर करवाने के लिए समझौता, और बात बनी नहीं है। था वो मौलाना तकी उस्मानी। मौलाना तकी उस्मानी साहब का जो रिलीजियस लेवल पर अगर कद काठ देखा जाए तो वो मौलाना साहब से कहीं ऊपर है, मतलब maulana fazlurrahman साहब से, और उस उनकी एक्सेप्टेबिलिटी भी जो आइडियोलॉजिकल एक्सेप्टेबिलिटी है वो तालिबान के बीच में कहीं ज़्यादा है, मगर वो भी जाकर और बात करके देख चुके हैं, ttp का मसला उनके ज़रिए भी नहीं निकला है। तो बेसिकली दो मौलानाओं को शामिल किया गया, दोनों अपनी अपनी जगह पर बड़े नाम थे, मगर ttp का मसला बातचीत के ज़रिए नहीं निकल पाया है। मित्रों आज के लिए इतना ही। अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों का पिछले दिनों में बहुत प्यार मिला है और उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगले व्लॉग में।